प्रोसेस मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि Lic housing finance से आप कैसे जुड़ करके एजेंट या DSA खोल करके उनके साथ काम कर सकते हैं और इसके लिए प्रोसेस क्या होगा, ऑनलाइन कैसे आपको अप्लाई करना है, फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है, फॉर्म को कैसे फिलअप करना है और कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में भी दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अभी आप जैसे कि देख रहे हैं मैं L I C office L I C housing के ऑफिशियल वेबसाइट्स पे हूँ। तो यहाँ पे आपको भी अपने मोबाइल में L I C housing dot com को ओपन कर लेना है और उसके बाद सीधे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ इसको ताकि आपको देखने में सही रहे। Join us as a business, तो इस पर आपको क्लिक करना है सिंपली। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आप सबको समझ में आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों आप एक चीज़ देख सकते हैं, direct selling agency who is eligible. दोस्तों यहाँ पे अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट हैं, सीए हैं, सपोज मान लीजिए सीए हैं या पहले से कोई एजेंसी रन कर रहे हैं, पहले से कि कोई DSA खोले हुए हैं, तो दोस्तों वो सारे लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप किसी बैंक में काम कर रहे हैं, आपके पास बैंकिंग बैकग्राउंड या बैंकिंग सेक्टर का नॉलेज है तो आप इसका DSA ले सकते हैं। और अगर किसी और फील्ड से भी आते हैं बट आपको लोन की अच्छी खासी नॉलेज है या पहले आपने कभी काम किया हुआ है, वो सब लोग भी इसमें आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें सॉरी जॉब के लिए मैं बोल रहा हूँ, आप इसमें DSA के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने का प्रोसेस एक्चुअली क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ और नीचे यहाँ पे डिस्क्राइब भी किया गया है। ये एप्लीकेशन जो दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट से वहाँ पे ही लिखा गया है, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जो दोस्तों इनके सेल्स ऑफिसर होते हैं वो एक एप्लीकेशन फॉर्म पहले आपको पोर्टल से डाउनलोड करना है, उस एप्लीकेशन फॉर्म को प्रॉपर फिलअप करना है। प्रॉपर फिलअप करने के बाद में जो एरिया मैनेजर होते हैं दोस्तों कंपनी के, वो आपसे एक बार इंटरव्यू लेंगे और थोड़े आपने काम कितना किया है, क्या आपको नॉलेज है उसके बारे में, वो आप जैसे कि किसी आप जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाते हैं तो वहाँ पे आपसे काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वैसे सेम दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और जो एरिया मैनेजर होते हैं एक टाइप से आपका इंटरव्यू लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप वहाँ पे जो भी एरिया ऑफिस होगा, अब एरिया ऑफिस को कैसे आप खोजेंगे Lic housing के, उसमें वीडियो के लास्ट में वो भी आपको बता दूंगा कि कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका नियर बाई एरिया ऑफिस कौन सा है LIC का। तो दोस्तों सिंपल आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, उसको फिलअप करना है और दोस्तों एरिया ऑफिस में जमा करना है। इसमें आपका रोल क्या होगा, अगर मान लीजिए आपको DSA मिल जाता है तो आपको काम क्या करना पड़ेगा उसके बारे में भी दोस्तों यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है कि आपको सिंपली लीड जनरेट करना है, यानी जो भी मार्केट में किसी कस्टमर को अगर लोन का रिक्वायरमेंट है तो उनका फाइल आप उठाएंगे, प्रॉपर फाइल को वेरीफाई भी करना आप ही का काम होता है। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर करके आपको एरिया ऑफिस जो भी होता है वहाँ पे आपको जमा करना होता है। तो आप अपना काम भी समझ गया। जब तक लोन का एग्रीमेंट कराना आपका ही काम होता है पूरा, जैसे कि वेरीफाई करना होता है आपको, जैसे एक बैंकर काम करता है वैसे आप एज ए DSA काम करेंगे LIC के साथ में।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ही मैं अभी इस मोबाइल को डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट किया हूँ ताकि आप सबको ज़्यादा जूम करके दिखा पाऊँ मैं, तो अगर आप अपने मोबाइल को डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट करेंगे तो इस यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग एजेंसी जहाँ पे लिखा हुआ है उसके नीचे देख सकते हैं आप लिखा हुआ है downloads for, for business partner. तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फॉर DSA, इस, इसको आपको डाउनलोड करना है अपने मोबाइल में। अब ये डाउनलोड हो चुका है, मैं थोड़ा सा ओपन कर लेता हूँ फ़ोन में। तो दोस्तों देख सकते हैं आप एप्लीकेशन फॉर्म का यही फॉर्मेट होगा और सिंपली एक पेज का मात्र दोस्तों एक पेज का ये एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको आपको वहीं से डाउनलोड करना है पोर्टल से। और इसमें क्या-क्या भरना है, नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन। मान लीजिए कि आप कोई फॉर्म अगर चला रहे हैं, क्योंकि दोस्तों किसी इंडिविजुअल के नाम पे कभी भी DSA नहीं मिलेगा, पहले आपको जीएसटी या पहले से कोई अगर आपका फॉर्म है जो रजिस्टर्ड फॉर्म है उसके नाम पे दोस्तों ये आपका जो इसका होता है DSA मिलता है। तो सपोज that मान लीजिए आप कोई फॉर्म चला रहे हैं, एबीसी फॉर्म है, तो यहाँ अपने फॉर्म का नाम लिखेंगे आप, मान लीजिए कोई प्रोप्राइटरशिप फॉर्म है, और उसके बाद नेचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि मार्क करना है आपको कि आपका जो फॉर्म है वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, या पार्टनरशिप फॉर्म है, या प्रोप्राइटरशिप है। तो दोस्तों प्रोप्राइटरशिप फॉर्म अगर आपके पास नहीं है, आप इंडिविजुअल ज्वाइन करना चाहते हैं तो एक सिंपल आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, उसके बाद प्रोप्राइटरशिप फॉर्म के थ्रू भी आप इस फॉर्म पर मार्क कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आपका रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस होगा जहाँ पे आप बैठ करके काम करेंगे वो यहाँ पे डालना होगा दोस्तों। अपना मोबाइल नंबर डालना है, नेचर ऑफ बिजनेस यानी किस सेक्टर में आप काम करते हैं, मान लीजिए कि हो सकता है इंश्योरेंस में काम कर रहे हो या अकाउंटेंट हो, सीए हो, तो वो अपना प्रोफाइल के बारे में थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब करना है। Numbers of year in business, कितने टाइम से आप बिजनेस कर रहे हैं, कितने टाइम से इस, इस फील्ड में काम कर रहे हैं, वो भी आपको यहाँ पे फिलअप करना है। Numbers of employee on roll यानी आपके पास कितने सारे लोग हैं जो आपके टीम में काम करेंगे उसके बारे में दोस्तों यहाँ पे बताना होता है। Number of clients in your database, ये सबसे बड़ी चीज़ है दोस्तों, कम से कम 50-60 लोगों का आपके पास मोबाइल नंबर और क्लाइंट बेस होना चाहिए, क्योंकि कोई भी कंपनी अगर आपको अपना DSA या एजेंट आपको बनाता है तो उस आपसे एक्सपेक्टेशन रहता है कंपनी को कि आप उसके साथ काफ़ी अच्छा काम करेंगे। दोस्तों उसके लिए क्या है कि आपके पास एक कस्टमर का डाटाबेस होना काफ़ी ज़रूरत है। तो जब भी आप इंटरव्यू में जाएँ तो 20-25 लोगों का मोबाइल नंबर और नाम के साथ में लेकर के जाएँ प्रॉपर, जो भी आपके क्लाइंट्स हो, एग्जिस्टिंग क्लाइंट हो उनका। और दोस्तों नीचे आपका पर्सनल डिटेल्स जो फिलअप करना है वो आपको यहाँ पे भरना है कि किस बैंक में अगर आपने कहीं पे काम किया हुआ है, किस लोन सेक्टर में काम किया है, किस प्रोडक्ट पे काम किया हुआ है, कितने सारे कस्टमर को आपने सर्वाइव किया हुआ है इतने टाइम, पिछले एक साल में कितने आपने लोन किया हुआ है, ये सब मतलब नॉर्मल डिटेल्स है दोस्तों। अगर मैं सब आप एक एक करके बताऊंगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा आप सबको। तो दोस्तों सिंपली इसको आपको प्रिंट मारना है। अब मैं बता देता हूँ, प्रिंट मारने के बाद में जो भी डिटेल्स पूछे जा रहे हैं, अगर आपको मान लीजिए सपोज दैट कुछ इसमें समझ में नहीं आता है तो आप वीडियो में कमेंट कीजिएगा, मैं वहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा कि क्या उसमें फिलअप करना है। तो दोस्तों सिंपली इसको भर करके एरिया ऑफिस जो भी नियर बाई होगा, अब एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपना नियर बाई एरिया ऑफिस कैसे जानेंगे कि कौन सा आपका नियर बाई एरिया ऑफिस है। देखिए यहाँ पे कॉर्नर में आप देख सकते हैं जो ये एप्लीकेशन है ऑफिस लोकेटर, ऑफिस लोकेटर पे आपको सिंपली क्लिक करके यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको सारी जानकारी दोस्तों रजिस्टर्ड ऑफिस, एरिया ऑफिस कौन सा है, सब यहाँ पे ऑप्शन दिखता है दोस्तों सारा। आप काफ़ी इजीली थोड़ा सा आप माइंड लगाएंगे, इजी, काफ़ी इजी वे में आप सर्च कर सकते हैं कि नियरेस्ट आपका ऑफिस कौन सा है जहाँ पे आपको ले जा करके अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करना। अगर वहाँ से भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप दोस्तों ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, उस, उससे भी नहीं हो रहा है तो टोल फ्री नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं आप टोल फ्री नंबर दिया हुआ, आप यहाँ पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं लेता है आपके एप्लीकेशन फॉर्म जमा होने के बाद, दोस्तों एक कंप्लेन जो है ईमेल आईडी है, इस पर आप एक मेल कीजिएगा ऑफिशियल अटैचमेंट ले करके कि आपने इस डेट में फॉर्म को सबमिट किया हुआ था। बिल्कुल दोस्तों कार्यवाही होता है इसमें और 110% दोस्तों काफ़ी सारे लोग इसी प्रोसेस के, के थ्रू DSA खोले हुए हैं और लाखों रुपए कमा रहे हैं, आप भी कमा सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।